36 गड़ के रायपूर में केमिकल फाक्टरी में भीशन आग लगे बता गया कि इस फाक्टरी में आग से बशने के कोई इंतजाम नहीं थे जिसकी वजह से आग फैलती ही चली गई तेजी से निकलता काला धुआ वहां के आसमान पर छाक गया बताई गया कि इस धुएं से वहां कुछ लोग बेहोश भी होए हालनकि आग लगने की खवर मिलते ही दमकल की कई गाड़ियां वहां पहुंची मगर आग का विक्राल रूप देखकर एयरपोर्ट से खास गाड़ी को इस काम के लिए बुलाना पड़ा जिसकी मदद से 250 फीट दूर तक पानी की बच्छार की जा सकी पुलिस ने शिरुवाती जांच में शौट सर्कुट को आग लगने की वज़ा है